Hello Dear Students, Hello Dear Students, Welcome to Online Class आज आपा करम जा रहे हैं सत्वे क्लास दा लाश्ट पार्ट वीमा दादी मादा गीत एक कवीता है इस दापा पेलना सार पढ़ दे हाँ फिर करांगी व्याख्या दिगा दादी मादा गीत कवीता करम जित सिंग गरेवाल दी लिखी हुई है इस विच कवी ने अपनी दादी बारे लिखदा है कवी लिखदा है कि उस दे दादी पामे बुड़े हो गई हन पर ओ फिर भी सारा दिन कम विच कोई ना कोई सारा दिन कोई ना कोई कम कर दे रहेंदे हन ओ सिर ओ सिर पलोस दे हन ते अशीरवाद दे हन ओ अपने दुख सुख मान और सांजा कर दिन ओ इनने बज़ुर कहान की ओना तुर्ण लई खुंडी दा साहरा लेना पेंदा है जदो रात हो जान दी है ता वो मैंनो कोई ना कोई कहानी सनाओ दी है सोन लगे नो मैंनो मिठी मिठी आवाज दी लोरी सनाओ दी है मेरी दादी मैंनो सिख्या दिन देन वाली कहानियां सनाओ दे है जिडियां बडियां ही गेरियां सिख्या दिन दिया है मेरी दादी जी मेनों बहुत पराणिया कहाणिया सनाओ दे हन कदी-कदी परियादिया कहाणिया भी सनाओ दे हन कदी-कदी परियादि कहाणिया भी सनाओ दे हन कदे-कदे ओ बुजारतां भी पाऊं दे हन ओना नों असे भुझ नहीं सकते मेरी दादी जी साड़े कारविच्चों बजुर्गते स्याने हन पर ओ पूरे परिवार उत्ते असीस पर्याहात रखते हन किसे नू विव आपस विच लड़न नहीं दन्दे ते ना ही किसे नू वेला रहन दन्दे हन मेरे दादी जी सारा दिन खुश रहन दे हन साड़े गवान दे बच्चे जदों इकठे होके दादी कोल आउन दे हन ता मेरे दादी जी बहुत चंगे ते समझदार हन ओ बजुर्ग बहुत बजुर्ग हन पर फिर भी हर समय कामदे विच वियस्त पावरुजे रहन दे हन एसी अपना सार उन गल कर दे हां व्याख्यादी पहलना शावदर्थ लिख लोंगे फिर आप गल कर दे हां प्रसंग सहत व्याख्यादी जी मेरे पामे बुड़ी फिर भी रेंदी कामविच रुची देवे असी सां सिरहत तर दी मा नाल दुख सुख संजा कर दी हाथ विच भड के खुंडी अपनी तुर्दी जावे कुभी कुभी दादी मेरे है पामे बुड़ी परसंग लिखांगे एक आप डोटा साधी पंजाबी दे पाठ पुस्त कविता दादी मा दागीत विचुन लिया गया हैं जो करमजीत गरेवाल दे लिखिया होई हैं इस कुईता विच कभी ने अपने दादी बारे लिखिया है कि यो बुड़े होंदे बावजुद भी अपने आपनों किसी ना किसी काम विच व्यस्त रख दे हैं ते सानू चंकियां सिख्यामा दे हैं व्याख्या है इना काव सत्रा विच कभी लिखदा है कि मेरी दादी जी बहुत बुड़े हन पर फिर भी काम विच वो किसे ना किसे काम विच रुजी रहेंदे हन। सहारी दी लोड है ते उखुंडी लेकी तुर दी है। संग अपनाओ ही है तुसी चाओं तैनों लिख सक देओं गल करांगी व्याख्या दी। कवी अगे लिखता है कि जदों सूर छिप जानदा है पावरात हो जानदी है ता मेरी दादी मेनों कहाणिया सनओ दी है। मिठी मिठी आवाज विच होली होली लोरी सनओ दी है नाल ही मैनों उचित ते गैरी सिख्या दिन दी है। मैनों चंगा जीवन जिवन दी प्रेरना दिन दी है। मेरी दादी जी बहुत चंगे ते समझदार है नाल ही मेरी दादी जी बहुत बजूर्ग है पर फिर भी किसे ना किसे काम विच है। मेरी दादी जी दादी है वो बहुत बुजूर्ग है वो बहुत श्याने हैं। परिवार नों इकठा करके रख दे हान। किसे नों भी आपस विच लड़न नहीं दें दें। ते ओ किसे नों भी किसे किसम दे चिंता चले के नहीं बैठ दे। ते दूसरा नों भी हासाई रख दे हान। पर ओहर समय किसे न किसे काम विच रुज्ज रहन दे हान। आंड गुआंड दे सारे बच्चे आ जान दे जदी होके कठे। खान वालियां चीजां मांग दे। जोबन सुखी निमरत गुड़ी। जोबन सुखी निमरत ते गुड़ी। मेरी दादी मेरी है पावें भुड़ी। पर संग अपना उसे तरह यें गाल करांगे व्याख्या दी। जोबन सुखी निमरत ते गुड़ी। मेरी दादी जी कोल आके खान लेटी जां मांग दे जोबन सुखी निमरत ते गुड़ी। मेरी दादी जी कोल आके बच्चे खान वास्ते चीजा मांग दे हैं ते मेरी दादी जी पावें बहुत बुजुर्ग हैं पर ओ चंगे समझदार हैं ओ हमेशा किसे ना किसे काम विच्च लगे रहने हैं। देवे असीसा सिरहत सिरहत तर दी सदियां दी कोई गल पराणी कारविच किसे नो लड़ना दें दी आंड गवांड दे सारे बच्चे खान वाण यां चीजा मांग दे। इसी खाली थावां. प्रशन उत्तर दादी जी दुख सुख किस नाल संजा कर दे हैं। दादी जी मेरी मान अल दुख सुख संजा कर दे। दादी जी रात नों की सनओ दे हैं दादी जी रात नों पुराणिया कहाणियां परीक कहाणियां सनओ दिये कई बातां ते लोरियां भी सनओ दि दादी जी कवीता विच आये बच्ची ने दे ना लिखो जोबन सुखी ते निमरित ते गुड़ी बच्च इकठे हो के दादी जी कोड़ की मांगदे हैं खान वाड़ें चीज़ा शब्दा दे वाकवणों ने दादी मेरी दादी बाउत बजोर्ग हन मेरी दादी लोरियां दे के सुलाओं दे हन या सुलाओं दे हन असीसा वड़ें दियां असीसा अनमोल हन बात ए बात में थो बुजी नहीं गई संजा मेरी मां मेरी दादी नाल दुख सुख संजा कर दी है ता एस ही अपने प्रशन जो पूरे हों दे है अपना पार्थ पूरे हो गए हन हुण आपा नवा टोपी करांगे और समय विज़ तुसी नों पूरा करना चेक करवना तानुवाद